हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। मैं eklavya एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जो आईकू के फ़ोन होते हैं वो काफ़ी कमाल के होते हैं, क्योंकि आपको सभी के सभी इसमें 5G फ़ोन मिल रहे हैं और ऐसे में आईकू का एक नया फ़ोन आने वाला है जो कि एक 5G फ़ोन ही होगा, लेकिन इसका प्राइस काफ़ी कम होने वाला है। और ये जो फ़ोन है ये है आईकू का Z1X। ये काफ़ी जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस फ़ोन के बारे में हम पूरी डिटेल में जान लेते हैं और मैं बताता हूँ ये किस प्राइस में इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले अगर इसके डिज़ाइन की बात कर ली जाए, इसमें आपको आगे की तरफ एक पंच होल डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर आपको एक पंच होल डिस्प्ले मिलेगी और पीछे की तरफ आपको इसमें लेफ्ट साइड पर मिलेगा एक ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप। अब दोस्तों अगर इसके डिस्प्ले के बारे में मैं आपको बता दूं, इसमें आपको मिल जाएगी एक 6.67 इंचेस की full H D plus I P S L C D display, जिसकी पिक्सल डेंसिटी है 409 पी पी आई और जो इसका रिफ्रेश रेट है वो आपको इसमें मिलेगा 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, यानी कि आपको इसमें डिस्प्ले तो काफ़ी कमाल की मिलने वाली है। अब दोस्तों अगर इसकी परफॉर्मेंस की बात की जाए, इसकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी होने वाली है, क्योंकि इसमें आपको मिल जाएगा क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 765G का चिपसेट, जो कि एक 5G chipset है। उसका मतलब ये फ़ोन जो है ये 5G phone होने वाला है। और इसके साथ में आपको इसमें ग्राफिक्स के लिए भी मिल जाता है एंट्रीनो 620 और आपको इसमें रैम भी अच्छी खासी मिल जाएगी, क्योंकि इसमें आपको मिलने वाली है सिक्स जी बी की रैम और इसके साथ में आपको मिल जाएगी इसमें सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब मेन दोस्तों अगर इसके कैमरास की बात कर लीजिए, आपको इसमें पीछे की तरफ मिल जाएगा ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप और जो मेन इसका प्राइमरी कैमरा है वो आपको इसमें मिलेगा 48 मेगापिक्सल का कैमरा। उसके साथ जो दूसरा कैमरा दिया गया है वो आपको इसमें 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर मिल जाएगा और तीसरा कैमरा भी आपको इसमें 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस मिलने वाला है। अब दोस्तों अगर इसके फ्रंट सेल्फी कैमरे के बारे में मैं आपको बता दूं, जो कि इसकी पंच होल डिस्प्ले के अंदर आएगा, वो आपको इसमें मिल जाएगा एक 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा। और अगर इसकी बैटरी की बात कीजिए, आपको इसमें बैटरी भी एक बड़ी बैटरी मिल जाएगी। इसमें आपको मिलेगी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। उसके साथ में आपको फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी मिल जाएगी। थर्टी थ्री वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको इसके बॉक्स के साथ ही मिलने वाला है। और दोस्तों ये फ़ोन आपको ड्यूल सिम में भी मिल जाएगा, आप दोनों नैनो सिम डाल सकते हो और इसके अलावा एक अलग से मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हो, यानी कि आपको इसमें एक ट्रिपल स्लॉट भी देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा आपको इसमें USB type C port भी देखने को मिल जाएगा और आपको इसमें 3.5 एम एम का जैक भी मिल जाएगा। और जो इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो ठीक इसके साइड पर मिलने वाला है, जहाँ इसका पावर ऑन ऑफ का बटन है वहीं पर आपको इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाएगा। अब लास्ट में दोस्तों अगर इसकी प्राइसिंग की बात की जाए, इसके स्पेक्स के हिसाब से इसका प्राइस काफ़ी अट्रैक्टिव होने वाला है। ये फ़ोन आने वाला है इंडिया में तकरीबन सतारह हज़ार रुपये में, यानी कि सत्रह हज़ार का ये फ़ोन होने वाला है, जो कि आएगा 27 नवंबर को हमारे यहाँ इंडिया में लॉन्च होने वाला है। और ये है वीवो का iQOO Z1x। तो दोस्तों आप लोगों को इस स्पेक्स के साथ ये फ़ोन कैसा लगा इस प्राइस के अंदर, प्लीज़ अपनी राय मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो को अपलोड करूं आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ सके। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नए फ़ोन के साथ और एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा।